त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के पहले चरण के लिए मतदान जारी है। ऐसे में अयोध्या जनपद का एक ऐसा गांव है जहां के सैकड़ों मतदाताओं ने आजादी के बाद से अब तक मतदान नहीं किया। लोकतंत्र के इस उत्सव में कभी शामिल नहीं हो पाए। दरअसल इनकी मांग सिर्फ ये थी कि इनका अगर अलग बूथ बना दिया जाए तो वो बदले हुए बूथ पर मतदान करने जाएंगे और अब बूथ बदलने जाने के बाद इस बार के पंचायत चुनाव में इनको मताधिकार करने का मौका मिला तो इनके चेहरे खिल उठे और ये मतदाता वर्तमान शासन और प्रशासन को धन्यवाद देते नजर आए। इन मतदाताओं की माने तो इनको अब एहसास हुआ कि वो भी आजाद भारत के नागरिक हैं। वहीं जीवन में पहली बार मतदान करने जा रहे और लोकतंत्र के उत्सव में पहली बार भाग लेने वाले सैकड़ों मतदाताओं में खासा उत्साह देखने को मिला।
बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छी बात है, बहुत मतलब अच्छा लगा, हम लोग खुश हैं। हर आदमी अपनी ज़िंदगी से खुश होना चाहता है। हम लोग बंधन मुक्त हुए हैं आज, किसी बंधन में थे, हम वोट डाल करके आए हैं और खुशी हो रही है। हमारे लगभग बाप दादा जो थे नब्बे साल के होकर के ख़त्म हो गए, वोट नहीं डालने को पाए। पैंसठ साल मेरी उम्र है, मैंने आज वोट डाला, खुशी की बात तो है ही है।
हाँ, प्रशासन इनकी बात को संज्ञान लेते हुए और प्रशासन के लिए भी बड़े गौरव का बात है कि जो लोग पचहत्तर सालों से वोट नहीं दे पा रहे थे उनको अपने मतदान के अधिकार का प्रयोग करने की का मौका दिया जाए, ऐसा प्रशासन व्यवस्था करके प्रशासन को भी जो है गौरवान्वित महसूस कर रहा है। और ये बड़ा दुखद बात है कि इस तरह से इतने दिनों तक हमारे इस गांव के मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग नहीं कर पा रहे थे। ये गुलामी से भी बदतर कंडीशन थी। प्रशासन ऐसा कार्य करा करके अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा है और ग्रामीणों के उनको अधिकार का जो उनके मौलिक अधिकार को बचत किया गया, इसलिए सरकार ग्रामवासियों को अपने हृदय से धन्यवाद देती है।
आपको बता दें कि जनपद अयोध्या अमानीगंज ब्लॉक क्षेत्र के गद्दोपुर ग्राम सभा का बोध तिवारी का पुरवा है, जहां सामान्य वर्ग से जुड़े जाति विशेष के लोग गद्दोपुर गांव नहीं जाते और इसी गांव में मतदान केंद्र है। बताया जाता है कि गद्दोपुर के जमींदारों ने उनके पुरखों की बड़ी जमीन जबरन कब्जा कर लिया था, जिसका विरोध इनके पूर्वजों ने भूख हड़ताल करके किया, जिसमें उनकी मौत हो गई और फिर उनकी मौत के बाद से अब तक संबंधित परिवार का कोई भी व्यक्ति गद्दोपुर नहीं गया। इसलिए इस पूर्वा के सबसे अधिक मतदाता मतदान करने नहीं जाते। लेकिन इस बार इन मतदाताओं को मताधिकार के प्रयोग करने का मौका मिला है तो प्रशासनिक लोग भी खुशी जाहिर करते हुए अपनी पीठ थपथपा रहे हैं। Punjab Kesari टीवी के लिए अयोध्या से संजीव आजाद की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।